आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
The graph in figure 11.8 shows the variation of elongation with the tensile force for two wires P and Q. If P and Q are the same material and have the same length, which one has greater area of cross section? तो आ, हमें पता है कि जो आ, हमारे पास यंग मॉड्यूलस ऑफ ELASTICITY होता है, this is F L upon A delta L होता है, ठीक है। एफ अपॉन ए और upon delta N, stress upon strain होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से हम लोग लिखे। तो यहाँ पे जो ये जो स्लोप के ऊपर डिपेंड कर रहा है, देखो ये स्लोप एक इसका ये वाला स्लोप, तो आपको देखना है कि किसका स्लोप ज़्यादा है, तो आपको देख रहा है पी का स्लोप ज़्यादा है, तो लेकिन किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है ये, तो यहाँ पे जो हमें किसका cross section, section area हमें ज़्यादा है उसका ये चेक करना, ठीक है। तो इसे क्या मैं लिख सकता हूँ, दिस इज, ये हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा हमारे पास, आ, यहाँ पे स्लोप चेक करो, this is Y upon delta L, Y upon delta L, ये क्या है हमारे पास, sorry this is F upon delta L. तो इसमें एफ अपॉन जो डेल्टा एल है ना, this is Y by X, तो ये क्या हो जाएगा, this is Y A A Y upon this is L, clear. इसे ऐसे लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। और ये वाली जो वैल्यू है ना, ये क्या है, एक स्लोप ही तो रिप्रेजेंट कर रही है, slope this is Y this is X, तो वाई बाई एक्स क्या हो जाएगा, this force upon delta L elongation. अब जो ये स्लोप है ना, slope is directly proportional to the, slope is directly proportional to the area, clear. तो जिसका स्लोप ज़्यादा होगा उसका एरिया भी ज़्यादा होगा, है ना। तो slope is directly proportional to the area. तो आप यहाँ देख रहे हो कि एक slope, slope of P, slope P upon slope Q is equal to है, this is A P by A Q, ठीक है। तो यहाँ से एक चीज़ पता चल रहा है कि जिसका, अ, स्लोप ज़्यादा होगा उसका एरिया भी ज़्यादा होगा। तो स्लोप किसका ज़्यादा है, तो यहाँ पे पी वाले का जो, अ, स्लोप है ना ये ज़्यादा है, ठीक है। तो, अ, स्लोप ऑफ पी, तो यहाँ पे हो जाएगा area of, area of P greater than area of Q, ठीक है। यही पूछा हमसे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।